ऑनलाइन टीचिंग क्लास में आप सबका पुनः स्वागत है। पिछले जो लेक्चर में हमने पढ़ा था उसके आगे आज अपन फिर शुरू करते हैं। डिफरेंशियल इक्वेशन में हमने differential equation of first order and first degree पढ़ा था और उसमें अलग अलग विधियाँ पढ़ी थी, जैसे सेपरेशन ऑफ वेरिएबल पढ़ा, फिर होमोजीनियस इक्वेशन समघात समीकरण पढ़ा, फिर रैखिक पढ़ा, बर्नौली पढ़ा। तो वो अगर किसी कोई भी प्रश्न अगर उन प्रकार से हल नहीं हो पाता है तो फिर हम आगे आते हैं और वो है यथातथ एग्जैक्ट डिफरेंशियल इक्वेशन। तो अगर वो पुरानी विधियाँ अगर उनके द्वारा प्रश्न हल हो जाता है तो वहीं ख़त्म हो गया प्रश्न का हल करना, और अगर उनसे हल नहीं हो रहा तो फिर आगे इस विधि से अपन चेक करते हैं कि दी गई समीकरण एग्जैक्ट है क्या। अगर समीकरण एग्जैक्ट है तो फिर एक मेथड, फिक्स मेथड है, उस मेथड को फॉलो करते हुए उसका आंसर निकालेंगे। तो differential equation first order first degree कहलाती है m d x plus n d y is equal to zero. इस रूप में अगर कोई अवकल समीकरण दे रखी है तो जहां एम और एन एक्स वाई के फलन है तो फिर ये समीकरण फर्स्ट ऑर्डर फर्स्ट डिग्री की कहलाती है। अब अगर पुरानी विधियों से हल नहीं हुई तो फिर यहाँ आके एग्जैक्ट के लिए अपन चेक करते हैं कि del m by del y, यहाँ पर ये पार्शियल डिफरेंशिएशन लिया गया, डेल लिया गया है, पूर्ण अवकलन नहीं लिखा गया है क्योंकि एम एक्स वाई का फलन है और एन भी एक्स वाई का फलन है, तो पूर्ण अवकलन केवल एक ही चर का फलन होने पर लिखा जाता है, इसलिए दो चरों के फलन होने के कारण अपन ने आंशिक अवकलन का सिंबल लिखा del m by del y और del n by del x निकालेंगे। अगर ये दोनों मान बराबर हैं तो इक्वेशन एग्जैक्ट कहलाएगी और उसको फिर इंटीग्रेट किया जा सकता है। उसका एक प्रोसीजर है, तो इक्वेशन एग्जैक्ट होने पर ये जो प्रोसीजर है सॉल्यूशन निकालने का, उसको चार स्टेप का प्रोसीजर है, इसको फॉलो करेंगे। ये प्रोसीजर देखते हैं। पहला पॉइंट इसमें है कि जो m दिया हुआ है उसका x के सापेक्ष समाकलन करना है, समाकलन m dx निकालना है ये वाला। तो ये जो भी मान आएगा वो एक्स वाई का होगा, तो इसे u कहेंगे, जो एक्स वाई का फलन होगा ब्रैकेट में, इसीलिए एक्स वाई छोटे में लिख दिया है जिससे पता रहे कि u जो लिखा है अपन ने वो एक्स वाई का फलन है। सेकंड स्टेप में del u by del y निकालेंगे, जो u आएगा उसका अवकलन करेंगे y के सापेक्ष, तो जो del u by del y का मान निकाला। थर्ड स्टेप में फिर n जो शुरू में दिया गया था प्रश्न में, उसमें से del u by del y जो अपन ने सेकंड स्टेप में कैलकुलेट किया है वो कैलकुलेट करेंगे, तो n minus del u by del y निकाल के उसका समाकलन करेंगे y के सापेक्ष। ये जो फलन बनेगा ये y का ही फलन बनेगा, इसको v कहेंगे। और चौथे स्टेप में फाइनल उत्तर लिख देंगे u plus v is equal to c। X y और केवल y, ये u और v के साथ जो लिखे हुए हैं ये केवल ये बताते हैं कि ये x, u तो एक्स वाई का फलन है, v में केवल y आएगा, y का फलन है, तो इससे अपन आंसर लिख देंगे।
अब ये क्वेश्चन के माध्यम से ठीक तरह से समझ लेते हैं कि ये क्या चीज़ें कैसे होगी, उसको समझते हैं। जैसे एक क्वेश्चन लेते हैं, इसमें m d x plus N d y रूप का एक क्वेश्चन दिया हुआ है, जिसमें a x plus h y plus g d x plus h x plus b y plus f d y is equal to zero एक क्वेश्चन दिया गया, जिसमें एम का मान है a x plus h y plus g और एन का मान है h x plus b y plus f. तो इनको, इस प्रश्न को पुरानी विधियाँ जो सेपरेशन ऑफ वेरिएबल था, होमोजीनियस था, रेखिक था, उनसे अगर हल नहीं कर पाए, जैसे ये हल हो सकती थी, होमोजीनियस इक्वेशन बनाई जा सकती थी इसको, लेकिन उससे मान लीजिए वहाँ हल नहीं हुई तो फिर यहाँ तक आ गए अपन। अब देखते हैं एग्जैक्ट है क्या, तो del m by del y निकालते हैं और del N by del x निकालते हैं। दोनों मान एच एच आ रहे हैं बराबर है, इसलिए दी गई समीकरण एग्जैक्ट बन गई। तो एग्जैक्ट जब पता लग गया इक्वेशन एग्जैक्ट है, तो फिर चार स्टेप से इसका सॉल्यूशन निकाल लेंगे। सबसे पहले तो इंटीग्रल एम डी एक्स निकालें, तो एम अपने को a x plus h y plus g दे रखा है, इसका एक्स के सापेक्ष समाकलन करा तो ए एक्स स्क्वायर बटे दो एच एक्स वाई और जी एक्स आ गया। तो ये मान चूँकि एक्स वाई का फलन है, इसको यू कहेंगे। अब दूसरे स्टेप में del u by del y निकाल रहे हैं, तो एक्स को अचर माना अपन ने, तो ए एक्स स्क्वायर बटे दो भी अचर है और जी एक्स भी अचर है, तो इसलिए केवल एच एक्स वाई का अवकलन वाई के सापेक्ष एच एक्स आ गया। थर्ड स्टेप में एन में से del u by del y subtract करें, तो एन जो अपने को दे रखा है h x plus b y plus f, उसमें से एच एक्स सब्ट्रैक्ट कर दिया तो बी वाई प्लस एफ बचा, उसका समाकलन करना है वाई के सापेक्ष, वाई के सापेक्ष समाकलित करें तो बी वाई स्क्वायर बटे दो प्लस एफ वाई, इसमें केवल वाई आएगा, ये केवल वाई का फलन होगा, इसलिए वी से लिखा जाएगा। और फोर्थ स्टेप जाना पहचाना, फिर लास्ट में आंसर लिखना होता है u plus v is equal to c, तो ये u plus v is equal to c last में अपन ने आंसर लिख दिया। तो ये आंसर इस तरह से प्राप्त कर लिया। अब ये आंसर सही है या नहीं है, इसको चेक करने के लिए बड़ा आसान सा तरीका है कि अगर इसका अवकलन करें तो प्रश्न बन जाना चाहिए। देखिए जैसे पहले पद है ए एक्स स्क्वायर बटे दो, इसका अवकलन किया तो ए दो आगे आ गया, दो से दो कैंसिल हो गया, तो ए एक्स डी एक्स वो है अपना। आप इस पूरे सवाल का अवकलन करके देखिए, जो प्रश्न है वो बन जाएगा, इसलिए अपना उत्तर सही है। एक और इसी तरह से प्रश्न देखते हैं इसको समझने के लिए। देखिए इसका प्रश्न जिसमें ट्रिग्नोमेट्रिकल फंक्शंस काम में आ रहे हैं, उसको भी देख लेते हैं कि कैसे हल करें। तो यहाँ पर एक प्रश्न m d x plus N d y is equal to zero रूप में दे रखा है, जो m का मान जहाँ दे रखा है y sine two x है और n का मान minus one minus y square minus cos square x, तीनों माइनस के हैं, वो दे रखा है। तो ये देखते हैं इक्वेशन एग्जैक्ट है क्या। तो del m by del y calculate करें तो साइन टू एक्स ही बना, वाई का अवकलन तो वन हो गया। और del n by del x निकालें, एक्स के सापेक्ष अवकलित करें तो वन भी अवकलन ज़ीरो, वाई स्क्वायर का भी अवकलन ज़ीरो, और कॉस स्क्वायर एक्स का आ गया माइनस तो है, माइनस माइनस तो प्लस हो गया, कॉस स्क्वायर का आ गया minus two cos x sine x, तो माइनस माइनस प्लस हो गया। तो ये भी साइन टू एक्स है और del m by del y भी साइन टू एक्स है, तो del m by del y बराबर del n by del x आ गया, तो Differential Equation एग्जैक्ट बन गई, एग्जैक्ट है। तो जब पता लग गया एग्जैक्ट है तो चार स्टेप में सॉल्यूशन निकाल सकते हैं। पहले स्टेप में तो अपन इंटीग्रल एम डी एक्स निकालें, तो एम जो अपने को मालूम है वाई साइन टू एक्स है, उसका समाकलन करना है एक्स के सापेक्ष, तो वाई तो कांस्टेंट है, साइन टू एक्स का हो गया cos two x by two with minus sign, तो ये आ गया यू जो कि एक्स वाई का फलन है, तो इसको कहते हैं यू। अब दूसरे स्टेप में चलते हैं, जब del u by del y निकालें, इसके वाई के सापेक्ष अवकलित करें इसे, तो वाई का अवकलन एक हो गया और बाकी का बचा हुआ कांस्टेंट कहलाएगा। जब वाई के सापेक्ष अवकलन कर रहे हैं तो minus cos two x by two आ गया। थर्ड स्टेप में एन में से del u by del y subtract करें पहले, तो एन दिया हुआ है अपना minus one minus y square minus cos square x, और उसमें से minus cos two x by two subtract कर रहे हैं, तो इसको ठीक तरह से लिख लें अगर, तो minus one minus y square, ये माइनस कर लें इसे, minus one minus y square minus cos square x, और इसको लिख दिया two cos square x minus one cos two x को, तो ये मान आ गया, आ, ये मान आ गया, इसमें जो कैंसिल है उसे काट दिया, तो वन से वन भी कैंसिल हो जाएगा, तो minus three by two y minus y cube बटे तीन। इसका समाकलन भी करना था, वी वाई जो मान था उसका समाकलन भी किया, समाकलन इसमें लगने से रह गया, यहाँ समाकलन लगा लें, ये समाकलन करना है और ये डी वाई यहाँ लिखना है, डी वाई। तो वी वाई का समाकलन करने के बाद ये माइनस तीन बटे दो बना तो माइनस तीन बटे दो वाई आ गया, तो ये समाकलन हो गया। तो सॉल्यूशन क्या कहलाएगा, u plus v is equal to c. तो u का मान लिख दिया, v अपन ने निकाला वो लिख दिया बराबर c, ये सॉल्यूशन है। इसका अवकलन करेंगे तो प्रश्न बनेगा, ये इस बात का प्रमाण है कि जो सॉल्यूशन हमने निकाला है वो सही है। तो इस प्रकार हम एग्जैक्ट Differential Equation को सॉल्व कर लेते हैं। अब नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे कि अगर Differential Equation एग्जैक्ट भी नहीं है तो क्या एग्जैक्ट बनाई जा सकती है क्या, और बन गई बनाई जा सकती है तो फिर कैसे, इसी तरीके से उसको बनाकर और इन्हीं चार पदों से उसका सॉल्यूशन निकालेंगे। तो एग्जैक्ट Differential Equation अगर नहीं है तो फिर उसको बनाना सीखेंगे।